जाहिन दोस्तों आफ सभी का स्वागत है आपके अपने अप्टी चैनल एईजजेश्टेडी पे दोस्तों भी में बात करेंगे इंडन नेवी डबल ए इससर नई भरती दो हुज़र बाइस के बार में बहुत सारे केंडिट का सवाल तक कि सर नेवी डबल ए और इससर का अधिकेशन कवाउट होगा एडिकेशन कॉलिफिकेशन इसके लिए क्या होता है एज लिमिट क्या रहने वाल है अगली वेकैंसी के लिए फॉर्म फिल अपडेट क्या रहाएगा टोटल पॉश्ट कितने पर रहेंगे ठीक है सब कुछ आप लोग बताओंगा एक्जाम पिलोट दोलालेट तो यह सब pantry कारने का वहा कि बैब देखा गया और अब फिर से न्यू तो मेर भाई आप लोग देख रहे हैं या पर हमने नोटिफिकेशन को उपन किया यह इस बार का ही नोटिफिकेशन है और यह नोटिफिकेशन शारे जगह पे मतलब की डल चुका था यानि कि जितने भी वेबसाइट हो गया डिये बीपके वेबसाइट पर हर जगह पर डला कर दो पस इंडडन ने भी ने उस डियट को अपने ओफिस्चल एफ साइट पे नहीं डाला लेकिन यह रियल नोटिफिकेशन था इस नोटिफिकेशन को ने वह आपस ले लिया यह जो नौटिफिकेशन सेम यही रहेगा ठीक है एक अगस्त 2002 से 31 जुलाई 2005 के बीच में रहेगा तो यह हो गया आप लोग का एज लिमिट हो ठीक है सबसे पहले एज लिमिट देख लो बहुत सारे कंडिट को यही सस्पीशन होता है कि सरम नेक्स्ट वेकेंसी के लिए लिजिवल है या नहीं है फॉ यहां पर देख रहे हो यह सही है उसके बाद हम बात करते हैं यहां पर नोटिफिकेशन कब तक आउट हो गया था साल में दो वेकेंसी आप लोगो देखने को मिलता है एक जून से जुलाई के मन्त में एक नवंबर से दिसंबर के विंद में ठीक है तो यहां पर देखोगे तो यह नोटिफिकेशन अभी तक आउट हो जाने चाहिए था लेकिन डिफेंस में बहुत बड़ा चेंजिंग हो रहा है जिसके कारणा सारा से जुरुक रखा है आर्मी हो गया एयर फोर्स होगे नेवी होगे ठीक है तीनों के अंदर तो यहां पर अभी एक टी ओडी सुन जाने वाला चाणस है अकर नहीं निकाला जाता है फिर फिर पिर यहां पर बूला जा रहा है कि के अन्दर आप लोगो मै लास्ट वीक से आप लोगो सारे Bewixण सी देखने को मिलेंगे यह फेपर बता रहा है यहीं एसे आफ पोई अपडेट लिखने को मिल जाएगा और ह वो भी सकता है क्योंकि यहां पर देखोगे तो मतलब की टाइम भी है जो ज्यादा हो रहा है ठीक है माई के बाद फिर यहां पर जून आ जाएंगे जून कब फिर जुलाई और जो नेक्स्ट वैच रहने वाला अगरस्त 2022 वैच यानिक अगरस्त मिनको ज्वाइनिंग भी ले माई लास्ट वीक में आप लोको नॉटिफिकेशन देखने को मिल सकता है अगर माई लास्ट वीक में नहीं देखने को मिला तो जून में इदम कंफर्म हो जाओ कि जून में आप लोको कोई नहीं रोकेगा फर्स्ट वीक तक देखने को इस नॉटिफिकेशन को ठीक है सबसे पहले qualification के लिए इसमें दो पोस्ट होंगे डबले और SSR की जिसमें की डबले और जॉइन करने के लिए आपको 10th प्लस 2 याने की 12th पास होना है लेकिन आप लोगो 12th में 60% मार्क्स होनी चाहिए तब जाके आप लोग क्या कर पाओगे यहां पर आप लोगो मौका लेकिन इसमें कोई परसेंटेज वाली बात नहीं रखे गई SSR के अंदर और इसको आप लोग क्या कर सकते हो फॉर्म को फिल अप कर सकते हो तो यह हो गया अब आप लोग के मन में सारे सवाल चलने होंगे की सार परसेंट पर क्या एडमीट कार आ जाएंगे 50% पर अडमीट कार आ जाएंगे यह सब सारे सवाल आप लोग के मन में चलने ठीक है तो यह मैं किलियर कर दूँ आप लोग को कि सबसे पहले देखो कि अभी जो यह नॉटिफिकेशन आउट हुआ था इसको वापस लेने का एक कारण यह हो सकता है कि फिर से मतलब की नॉटिफिकेशन को र यहां पर देखोगे तो यह तो होगा पेपर का अब देखो कि पशाल आं लाइन होंगे तो कंफर्म रहे का कि हाँ पर 100% की आप लोग का एडंटी अद्मिट काण है वह आए गा ही आएगी आडंट कार पर सेंटेज कोई माइने रएगे एडंट कार सब का यह जिनका कम पर कर दिया अब फॉर्म्स हो है कब से ओन्लाइन फिलफ होंगे नहीं डवल ऐसे सार के लिए अगर जून फश्ट विक या मई अगर देखने को मिल जाता है ठीक उसके दस दीन के बाद आप लोगो को फॉर्म फिलफ के लिए आप लोगो चांसे से मिलेंगे पोश्ट की बात कर आप लोगो देखने को मिल जाता है कि यह हो गया पांसो यहां पर दो जाएंगे फॉर्म कपसे फिलफ होंगे एज लिमिट क्या है एजुकेशन वालिफिकेशन क्या है ठीक है सब पुछ मैंने आप लोगो अच्छे तरीके से क्लियर कर दिया वैंसी आप लोगो मैं अब कोई भी डाउट आप लोगो नहीं बच्छे होंगे मेरे अब कोई भी डाउट बचा है तो कमेंट सेक्स़ल में करके पूश्सकत sound बाग बाद कुछ भी दिक्कत होता है ठीक है कुछ भी दिक्कत होता है तो आप लोग मुझे इंस्टाइफ फॉलो कर लेना वहाँ पर मैसे करना जरूर आप लोग को रिपलाई कर दूंगा बहुत सारी कंडिड का सवाल था इसलिए इस वीडियो को बनाना पुरा बाग बाग सब्सक्राइब करने वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए जाहीं दूंदे मातरम है कि अ